Hello everyone, very very good morning. कैसे हैं आप सभी? मैं प्रियंका आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ अपने चैनल Desi chhori vlogs पर। और आज का जो ये वीडियो है ये सुबह की चाय से शुरू हो रहा है, मतलब कि ब्रेकफास्ट वाली नहीं, जो बिल्कुल सुबह उठते ही मुझे चाय बनानी होती है उससे शुरू हो रहा है। ये चाय जो है हम रोज़ नहीं पीते हैं और गर्मी में तो कभी भी नहीं बनती है, लेकिन सर्दियों में जो मम्मी है ना वो कभी-कभी बोल देती हैं कि चाय बना ले, तो फिर साथ-साथ मैं अपने लिए भी बना लेती हूँ। और निश्चय को भी फिर लगता है अगर वो उठ जाता है तो कि मम्मा थोड़ी चाय मुझे भी देना <laughs> और बस इसी बहाने थोड़ी सी मैं भी कभी-कभी ले लेती हूँ। तो बस वही चाय बनने के लिए मैंने रख दी है। और ये वाली चाय चढ़ा के मैं मंदी गैस पे और साथ-साथ झाड़ू जैसे लगाती हूँ सुबह वाली, तो वो भी लगाती ही रहती हूँ बीच बीच में। ऐसा नहीं है कि चाय के पास ही खड़ी रहती हूँ। मुझे बहुत बोरियत होती है किचन में खाली खड़े रहना, जैसे चाय बन रही है या सब्जी का छोंक बन रहा है तो उसके साथ साथ। तो यहाँ पर क्लीनिंग का सारा काम निपटाने के बाद आज मुझे गेहूँ धो के सुखाने थे, तो मैंने वो काम फैला लिया है, क्योंकि क्लीनिंग मैंने पहले इसलिए निपटाई है, इन कामों में थोड़ा सा टाइम लग जाता है। और फिर अगर मेरा झाड़ू पोछा ना होना तो मुझे घर में मतलब ऐसा लगता है कि हाँ जैसे तो कोई काम हुआ ही नहीं है, और वो काम पहले ज़रूरी था। वैसे ज़रूरी तो ये ज़्यादा था क्योंकि धूप निकली है अच्छी खासी और सर्दियों में हमें धूप का ही मौका ढूंढना पड़ता है। और निश्चय मुझसे यहाँ पे परमिशन ले रहा है क्योंकि उसे घर से बाहर जाना है कि मम्मा अब तो धूप निकल गई, प्लीज़ खेलने जाने दो। <laughs> तो बस थोड़ा बहुत उसे मना वना किया, तो कह रहा मम्मा आके मैं पढ़ाई कर लूँगा, पक्का नहा धो के पढ़ाई करूँगा। तो मुझे लगा चलो थोड़ी देर के लिए मैं उसे भेज देती हूँ, मौसम भी ठीक हो गया है। और जैसे ही धूप निकलती है ना उसे ये लगता है दोपहर हो गई, मतलब सिर्फ ये बात बोलनी आ गई है कि धूप होते ही दोपहर हो जाती है। और अपने शूज़ वूज़ उतार देगा, मम्मा कोट निकाल दूँ, मम्मा शूज़ निकाल दूँ, कैप उतार दूँ, सब कुछ उतार देगा। उसकी तो हल्की धूप आते ही दोपहर शुरू हो जाती है। तो यहाँ पर ये गेहूँ जो आज है ना मैं नीचे नहीं सुखाऊंगी, आज मैं गेहूँ ना सारे के सारे ऊपर ही सुखाऊंगी, क्योंकि नीचे जब मैं गेहूँ चौक में डालती हूँ ना तो काफ़ी दिन लग जाते हैं सूखने में, और ऊपर पानी तो आज ही निकल जाएगा, मतलब सीलापन जो है ना वो सारा का सारा आज ही निकल जाएगा। और नीचे अगर डालूंगी तो दो तीन दिन लग जाते हैं, फिर सीले सीले से ही रहते हैं गेहूँ। और क्योंकि नीचे ना धूप कम टाइम के लिए रहती है सर्दियों में, गर्मियों में तो पूरा दिन लगता है कि हाँ धूप ही रहती है पूरे चौक में। <laughs> अब भी अच्छी खासी हो जाती है, लेकिन वही बात है ना कि सर्दी की धूप और गर्मी की धूप में काफ़ी फ़र्क होता है। तो बस बार बार चक्कर लगा रही हूँ ऊपर नीचे, और ऊपर नीचे मुझे जाने में थोड़ा सा आलस आता है क्योंकि ऊपर नीचे का कोई काम नहीं पड़ता ना हमारा। अगर ऊपर कोई रूम हो या ऊपर रहना वहना हो तो फिर आदत बनी रहती है, लेकिन हम तो बहुत ही कम जाते हैं ऊपर। मैं तो कभी जीने में झाड़ू लगानी हो या कभी <laughs> छत पे बैठ के खाना खाने का मन हो या कुछ मूंगफली वूंगफली ले जाओ तो बेशक, वरना फिर, और वो भी नीचे धूप ना हो तब जा चुकी हो, तब मैं जाती हूँ, वरना नहीं जाती हूँ। तो बस अब जल्दी जल्दी अपने गेहूँ साफ़ करूँगी, उसके बाद दोपहर वाले खाने की भी तैयारी हो जाएगी। आज खाने में ना कुछ मतलब देसी सा ही बनाऊंगी, कुछ सब्जी वब्जी नहीं बनाऊंगी। अगर आपको वीडियो अच्छा लग रहा है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चैनल पर अगर पहली बार आप विज़िट कर रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा।
और आप में से बहुत सारे लोगों ने मुझे मैसेज किया कि प्रियंका आप डेली व्लॉग क्यों नहीं डालते हो, तो मैं आपको <laughs> क्या रीज़न दूँ, मैं खुद नहीं जानती कि मैं डेली व्लॉग क्यों नहीं डालती हूँ। मैं व्लॉग बनाती भी हूँ, मैं वीडियो शूट भी कर लेती हूँ, लेकिन पता नहीं मुझे क्या हो जाता है, मैं खुद नहीं जानती कि मुझे क्या हो गया है। अजीब सा मन रहता है <laughs> मतलब अपलोड करने का मन नहीं होता, लेकिन कोशिश करती हूँ कि हाँ मैं रोज़ डालूँ। अब कोशिश करूँगी, लेकिन प्रॉमिस नहीं करती हूँ, क्योंकि फिर जब मैं बोल देती हूँ फिर मुझसे हो नहीं पाता है, तो मुझे खुद अजीब लगता है। आप लोगों के मैसेज आने लगते हैं, व्हाट्सअप पे आ जाते हैं, अब तो <laughs> कमेंट्स में कम लोग बोलते हैं, सीधा व्हाट्सअप पे ही मैसेज कर देते हैं। तो यहाँ पर निश्चय तो आपको पता ही है, पूरी हेल्प करता है मेरी, तो वो यहीं की यहीं मुझे छत पे ही देख के आ गया है, क्योंकि वो उधर से जाके पीछे से और उनके जीने में से ऊपर चढ़ाया था। तो बस उसने गेहूँ फैलवाने में मेरी मदद की। बाकी अब मैं पूरे गेहूँ, एक और छलनी रह गई थी जो साइड में रखी हुई थी मैंने भर के, वो भी फैला दिए हैं और अब गेहूँ मैं डाल दूँगी। हालांकि अभी इधर धूप अच्छी नहीं आई है, लेकिन मुझे पता है शाम तक जो है धूप इसी छत पे रहनी है। ऊपर वाली ये थोड़ी ऊंची है, दूसरी तरफ जो है वो नीची है, तो इस वाली छत पे ही मैंने गेहूँ फैला दिए हैं। और सर्दियों में ये काम भी ना एक आफत सी लगती है, और खाली मतलब जो पीसना करने से है ना वो गेहूँ साफ़ नहीं होते हमारे, क्योंकि हमारे गेहूँ में थोड़ी सी ना सुलसी हो गई है और हर साल ही वो जाती है। अपनी तरफ से पूरी कोशिश करते हैं, दवाई भी लगा देते हैं, और अब की बार तो हल्दी की गांठें भी डाल दी थी, माचिस के डिब्बे डालते हैं वो भी डाल दी थी, लेकिन पता नहीं क्यों जो कहते हैं ना होना होता है वो होता ही है, सुलसी लगती ही है गेहूँ में। पहले ये लगता था कि उधर ना गैस चलती थी पहले, तो ये लगता था कि हाँ शायद गर्मी की वजह से हो गई, पिछले साल ऐसा लगा था, लेकिन अब की बार भी हो गई है। और ये जो है अब मैं यहाँ पर आ चुकी थी, बता रही थी ना आज कुछ देसी सा सिंपल सा बनाऊँगी, क्योंकि रात की ना कुछ सब्जी रखी है। तो ये मैंने खूब सारा लहसुन ले लिया और हरी मिर्च ले ली है। इसको मैं सबसे पहले कुंडी सट्टे में रगड़ लूँगी अच्छी तरीके से, मतलब बारीक कर लूँगी। और सब्जी रात को क्या बनाई थी, शायद राजमा बनाए थे, हाँ वही सब्जी रखी है, और साथ में लस्सी हो जाती है और चटनी हो जाए। और सब्जी अगर ना भी हो तो कोई ज़रूरत नहीं है, मुझे तो ख़ास ज़रूरत है नहीं, मुझे मुझे नहीं, हमारे घर में सब खा लेते हैं चटनी लस्सी से, अच्छी भी लगती है। दिन में खा लेते हैं, रात को नहीं खाते चटनी वटनी से, रात को तो मतलब सब्जी बनती ही बनती है। लेकिन कभी-कभी दिन में मन कर जाता है कि हाँ सब्जी खा खा के बोर हो गए और धूप में बैठ के गरम-गरम रोटी, या तो बाजरे की हो, और अगर बाजरे की ना हो तो फिर आ, सिंपल हो बेशक, लेकिन <laughs> धूप में बैठ के जब चटनी लस्सी के साथ खाते हैं तो काफ़ी टेस्टी लगती है। और ये मैंने थोड़ा सा लहसुन और हरी मिर्च निकाल लिया है पिसा हुआ, इसका मैं क्या करूँगी वो भी मैं आपको बताऊँगी। तो यहाँ पर अभी मैं थोड़ा सा नमक ऐड कर रही हूँ। अब मैं आपको बता देती हूँ कि मैं उस लहसुन मिर्च का क्या करने वाली हूँ। तो उसको मैं ना लस्सी में डालने वाली हूँ, प्लेन लस्सी में एकदम नमक डालूँगी, जीरा डालूँगी और वो लहसुन हरी मिर्च का पेस्ट डालूँगी। लस्सी का जो टेस्ट है ना वो एकदम चेंज हो जाता है। आप लोगों में से जो भी लोग मतलब थोड़ा चटपटा सा खाने के शौकीन है ना, वो आप एक बार लस्सी में मिला के देखना। रायता वायता कुछ नहीं करना, सिर्फ आपको सिंपल वही डालना है, काफ़ी टेस्ट में फ़र्क आ जाता है।
और मम्मी ने ही बताया था मेरे को एक दिन, मैं तो कभी नहीं डालती थी, लेकिन <laughs> मैंने उस दिन अपने में नहीं मिलाया था, सिर्फ इन दोनों के में मिलाया था, निश्चय के पापा के में और मम्मी के में। लेकिन जब मैंने उन उसी लस्सी में से थोड़ी सी पी के देखी तो मुझे काफ़ी टेस्टी लगी। और इसके बाद नमक को मिलाने के बाद मैंने यहाँ पे उबला हुआ आलू डाल दिया था, लेकिन ये मुझे अभी थोड़ा लग रहा है तो, और पूरा ये दूसरा डाल दूँगी तो मुझे ज़्यादा <laughs> लग रहा था, तो मैंने आधा तोड़ करके और फिर डाल दिया है, मतलब कि डेढ़ आलू हो गया है ये हमारे लिए सही, मतलब अच्छी सी चटनी बन जाए ज़्यादा सी, क्योंकि मुझे पता है वो सब्ज़ी चाहे रखी ही रह जाए लेकिन सबको चटनी से तो खानी ही खानी है। और मम्मी तो वैसे भी ताज़ा ही राजमा नहीं खाती, तो मतलब बासी तो खाएंगी ही नहीं, कभी नहीं खाती है मतलब राजमा और दाल मखनी। बहुत बहुत ही ऐसा है कि जब कुछ ही ना हो तो चल भाई बना लो, वरना नहीं। तो अभी आलू को अच्छी तरीके से फोड़ने के बाद, मतलब कि उसकी जो गुठलियाँ होती हैं वो सारी की सारी मैंने बारीक कर दी हैं, फोड़ दिया है मतलब उसको अच्छे तरीके से। और उसके बाद मैंने इसमें लस्सी मिलानी शुरू कर दी है। पता है कभी-कभी लस्सी नहीं होती है ना जो गाय भैंस वाली, तो फिर मैं ना दही से बनाने की सोचती हूँ, लेकिन सच बताऊँ दही से ही लस्सी बनती है, ये बात है, लेकिन ये चटनी उतनी अच्छी नहीं बनती दही से। मैं तो कभी भी बनाऊँ मुझे तो लस्सी से ही ज़्यादा अच्छी लगती है। और लस्सी को अच्छे तरीके से मिलाने के बाद अगर आप चाहो तो आप सोच रहे होगे कि एकदम सफ़ेद सफ़ेद सी दिख रही है, तो यहाँ पर आप लाल मिर्च डाल सकते हो, लेकिन हमारे घर में लाल मिर्च नहीं खाई जाती है तो इसी वजह से मैंने डाली भी नहीं है, क्योंकि जो कश्मीरी लाल मिर्च है अगर आप नहीं खाओ तो फिर वो डाल सकते हो, लेकिन <laughs> मैंने नहीं डाली, वो आप पे डिपेंड करता है, अगर आप चाहो तो डाल सकते हो। टेस्ट में कोई ख़ास फ़र्क नहीं होता, क्योंकि असली टेस्ट तो इसमें लहसुन, आलू, लस्सी और हरी मिर्च का ही आता है, और हरी मिर्च का ही टेस्ट चटनी में ज़्यादा टेस्टी लगता है, ज़्यादा अच्छा लगता है। तो ये चटनी बनकर तैयार है अपनी। और यहाँ पर एक बार इन्होंने मुझे बीच में आवाज़ लगा ली थी कि ये देख क्या हाल हो रहा है। और ये जो दीमक का निशान आप देख रहे हो ना, ये मैंने कल ही उतारी थी रात को, मुझे रात को दिखी थी, मैंने रात को ही उतार दी थी। लेकिन आप देखो रात रात में ही इसके बराबर में, मैं अभी आपको दिखाऊंगी नीचे छोटी, मतलब <laughs> दीमक के लिए वो छोटी है लेकिन मेरे लिए वो भी बहुत बड़ी है। कितना बड़ा मतलब ये बना लिए देखो दूसरी, यहाँ से आप देख सकते हो इतना। और आप मुझे इसका कोई सॉल्यूशन बताना यार, मुझे कुछ नहीं समझ आ रहा। और मैंने अपनी टेबल भी चेक की कि कहीं ये टेबल ना खाने लग जाएं, क्योंकि ये ना अंदर ही अंदर पूरा घर खा जाती हैं और मतलब पता नहीं चलता, एकदम खोखला कर देती हैं अंदर से चीज़ को, और फिर सीधा टूटता ही नज़र आता है। वो ऐसे मतलब फटने लगता है जैसे तो कागज़ का टुकड़ा टूट टूट के गिर गया हो, फट फट के गिर गया हो, क्योंकि मैंने खुद अपनी आंखों से ऐसे होते हुए देखा है। एक बार तो मेरे मामा के घर देखा था, मतलब मैंने, मेरी शादी से पहले की बात है। और जो स्लैब के ऊपर जो उनने बनवाए हुए थे कैबिनेट वगैरह, वो उसके अंदर पूरे में ऐसे दीमक लगी कि वो बिल्कुल खोखला कर दिया बिल्कुल। और एक बार जो बुआ सास है हमारी, उनके घर पे भी लगा था, वो जेठानी बता रही थी मेरी कि एकदम ऐसे तड़ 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 करके वो नीचे आया एकदम से पूरा, ऊपर का जो अलमारी वगैरह उन्होंने बनवा रखी थी वो सब, क्योंकि ये बिल्कुल खा जाती हैं बिल्कुल। अगर आपके पास कोई सॉल्यूशन है तो प्लीज़ मुझे ज़रूर बताना। और मुझे मन में ना बहुत दुख भी हो रहा था, टेंशन भी हो रही थी कि कहीं ये मेरी टेबल को ना खा जाए अंदर ही अंदर। पता नहीं ये खेतों की ज़मीन है ना, इस वजह से यहाँ पे लगती ही है दीमक, चाहे जितना भी मतलब इसको साफ़ करते रहो अगले दिन फिर कहीं ना कहीं दिखाई दे जाती है। और यहाँ पे अभी मैं आ चुकी हूँ बाहर, धूप में बैठ गई हूँ क्योंकि अच्छी खासी धूप जो है बाहर भी निकल आई है। और यहाँ पे मैं गोला कस रही हूँ, ये गोले वो हैं जो भाई दूज वाले दिन आते हैं ना, तो ये तीन चार गोले मेरे पास रखे थे, एक दो पहले के भी रखे हैं, तो मुझे लगा चलो इनको कस लेते हैं बैठे बैठे, इनकी बर्फ़ी बन जाएगी, खाई जाएगी, क्योंकि अभी तो सर्दी का टाइम है, सर्दी में कुछ ना कुछ ऐसा अच्छा लगता है, मतलब लड्डू टाइप जो चीज़ें होती हैं। तो अभी गोंद बनाने की तो मैंने तैयारी नहीं की है, गोंद के लड्डू भी बनाएंगे, लेकिन तब तक जो है ये मतलब गोले का हो जाएगा, गोले के लड्डू बर्फ़ी जो चाहो बना लूँगी। और साथ ही में मैं यहाँ पे ना निश्चय को भी आवाज़ लगा रही हूँ कि बेटा आप भी आ जाओ, मैंने उसको नहला धुला तो दिया है। तो ये देखो <laughs> निश्चय भी आके बैठ चुके हैं, जैसे कि उन्होंने प्रॉमिस किया था कि हाँ मम्मा मैं नहाने धोने के बाद पक्का पढ़ाई कर लूँगा। और जैसे ही बच्चे को पढ़ाई करने के लिए बैठाओ ना, मतलब <laughs> फिर नहीं टिकते। आप देखो कैसे उकड़ू बैठ के पढ़ाई कर रहा है, मतलब कोई इंटरेस्ट ही नहीं है कि हाँ पढ़ना है। पता नहीं सबके बच्चों का यही हाल हो गया है इस कोरोना के चक्कर में, या फिर निश्चय ही ऐसा हो गया है, समझ नहीं आता। बाकी हाँ जितने भी आसपास के या फ्रेंड्स के बच्चे हैं ना, वो तो सब यही कहते हैं। बल्कि एक फ्रेंड से मैंने पूछा कि तेरे बेटे को कहाँ तक क्या आ गया है, तो वो कह रही हाँ क्या आ गया, कुछ नहीं, मैं तो वो तो पढ़ता ही नहीं है, वो तो किताब ही नहीं उसने उठाई है कितने महीनों से। तो मैंने सोचा चलो भाई फिर तो बहुत अच्छा है निश्चय <laughs> क्योंकि निश्चय ने इस मतलब छुट्टी छुट्टियों में टू से फाइव तक टेबल वगैरह ये सब मतलब जो बेसिक चीज़ें होती हैं वो सारी की सारी सीख ली हैं। Counting table, colours name, fruits name, body parts, ये सारी चीज़ें मैंने उसको सिखा दी हैं। अभी जो है मैं उसको लर्न करने के लिए बोल रही हूँ, क्योंकि फाइव का जो टेबल है वो उसे थोड़ा कच्चा पक्का याद है, बाकी अच्छी तरह से याद नहीं हुआ है अभी फाइव का। तो बस वो भी अपना काम यहाँ पे कर रहा है और उसको धूप में बैठना काफ़ी अच्छा लगता है। जब भी मतलब आ, मैं खाना डालूंगी ना अपना, तभी मुझे बोलेगा मम्मा प्लीज़ ऊपर चलो ऊपर चलो, आप ऊपर बैठ के खाना, पता नहीं उसे क्या मिल जाता है। और देखो यहाँ पे कितनी उछल कूद चल रही है कि बस मेरे को एक बार ये फाइव का टेबल लर्न हो जाए <laughs> तो मम्मा से पीछा छूट जाएगा मेरा। और देखो जैसे ही ध्यान हटा वहीं कहीं गाड़ियाँ चलने लग जाएगी इरेजर से, कहीं कुछ कहीं कुछ। और प्लीज़ आप लोग मुझे बताना निश्चय के फेस पे कि ये सफ़ेद सफ़ेद सा हो रहा है तो ये किस वजह से हुआ है, आप भी मुझे बताना, ठीक है। अगर कोई इसका मतलब घरेलू कोई इलाज है तो वो बताना, वरना मैं इसको आजकल मैं इसके पापा को जब भी मतलब छुट्टी होगी तो डॉक्टर के पास ज़रूर दिखाऊंगी कि कैसे क्या हो रहा है। वाइट वाइट मतलब जो बोलते हैं ना सीप सी हो गई है। एक बार मुझे भी हुई थी, मुझे याद है, मतलब बचपन में गाल पे ही हुई थी और वो सीप, तो उसका कुछ निशान सा ये लग रहा है, बाकी पता नहीं क्या है, मैं चेक भी कराऊंगी इसे।
तो बस हम दोनों का काम जो है साथ साथ हो गया है और उसके बाद मैं यहाँ पे अंदर आ चुकी हूँ बाजरा साफ़ करने के लिए। मतलब एक बार हाथ निकाल रही हूँ, ऐसा कुछ ख़ास तो मुझे इसमें लग नहीं रहा कि ये बेकार है, गंदा वंदा नहीं है। सिर्फ एक बार हाथ निकालना है कि कहीं कोई कंकड़ पत्थर वगैरह ना हो, क्योंकि बाजरे की रोटी मैं आपसे बनाने की बात कर रही थी ना जब मैंने आलू की चटनी बनाई थी दिन में, लेकिन फिर मैंने वहाँ पे फ़ोन किया था ना पीछे, तो पीछे भी बाजरे का आटा नहीं था और मेरे पास भी नहीं था। मैंने तो अभी तक पिसवाया ही नहीं था, लेकिन एक दो बार रोटी बनी है तो वहीं से आ गया था बाजरे का आटा। पीछे पीछे जैसे मैं बोलती हूँ तो आप समझ जाया करो, मेरे जेठ के घर पे <laughs> मतलब दीदी को फ़ोन करती हूँ मैं, तो उनके पास भी नहीं था। और उस दिन बहुत मन हो रहा था शायद मम्मी का बाजरे की रोटी खाने का, तो कहीं भी आटा नहीं मिला था, तो उन्होंने मुझे बोल दिया था कि जिस दिन चक्की लगवाऊंगी ना तेरे भैया से तो उस दिन तू बाजरा भिजवा दियो और पीस दूंगी आटा मतलब बाजरे का तेरा। तो बस उसी के लिए मैं यहाँ पे बाजरा साफ़ कर रही हूँ। एक बार हाथ निकालूंगी ना तो मन का वहम ख़त्म हो जाता है कि हाँ चलिए बातें और काम तो यूं ही चलते रहेंगे और बातें ज़्यादा चलती रहेंगी <laughs> साथ साथ काम के। तो आज के इस वीडियो को यहीं से एंड कर देती हूँ। अब मैं मिलूँगी आपसे कल पक्का पक्का अपने एक अच्छे से नए व्लॉग के साथ। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त, बाय।